कुंभ राशि, आँखों से आँसू नहीं रुकेंगे इस घटना को देखकर। जल्द से जल्द सुधर जाओ, वरना मुश्किल है। Namaskar dosto, जय भोलेनाथ। दोस्तों, आज हम आपको कुंभ राशि के बारे में बताने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आने वाले दिनों में आपके आँखों से आँसू नहीं रुकेंगे, उसके बारे में आज विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से बताने वाले हैं। तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए जानते हैं कुंभ राशि के बारे में। आने वाले समय में आपने यदि किसी काम के बारे में सोचा है तो उसके लिए पैसों के इंतजाम करने की स्थिति पर आपको विचार करना पड़ सकता है। पैसों से जुड़ी किसी कठिन परिस्थिति का आपको सामना करना पड़ेगा। ऐसे समय में आप अधिक भावुक ना हो। रिश्तों के क्षेत्र में आप अधिक भाग्यशाली हो सकते हैं। पिछले कुछ समय में आए उतार चढ़ाव से आप असंतोष भी महसूस कर सकते हैं। इस बात का ध्यान रखिएगा कि हर एक का जीवन अलग-अलग होता है। जिसके पास पैसा खूब होता है उसके उसको भी अपने जीवन में दुख आते रहते हैं, और जिसके पास पैसा नहीं होता है उसके भी जीवन में सुख आते रहते हैं। तो इस जीवन के खेल को समझेगा। पैसा आपके पास हो या ना हो यह मायने नहीं रखता, लेकिन सुख दुख हर एक के जीवन में आता ही रहता है। सिर्फ इसको आपको ध्यान में रखना है, जब भी दुख का समय आता है तो उस दुख से कैसे हमें बाहर निकलना है इसके बारे में सोचना पड़ता है। रोजाना मिलने वाले कुछ लोग आपको किसी बात पर परेशान कर सकते हैं। आपको दूसरों की मदद करने के कई सारे अवसर मिलेंगे, इसे हाथ से ना जाने दें। सामान्य राशिफल की बात करें तो भाग्य आपका साथ निभाएगा और आपको उत्तम फल देगा। आपके द्वारा किए गए कर्मों का भी आपको लाभ मिलेगा। आपके उच्च अधिकारी आपसे खुश रहेंगे। बहुत सारी रुकावटों के बावजूद आप अपना पूरा ध्यान अपने काम पर लगाए रहेंगे। यदि कुछ समय पहले आपने दूसरों के खातिर कोई त्याग किया है तो इसका अच्छा फल भी आपको मिलेगा। आपके मन में स्वार्थ की भावना आ सकती है, इसका कारण आपके मित्र भी हो सकते हैं। आपको अपने कुछ मित्रों और साथियों से जलन या फिर चिड़चिड़ाहट भी हो सकती है। कोई आप पर किसी को जवाब देने का दबाव भी डाल सकता है, लेकिन इस बात का ध्यान रखिएगा, किसी के दबाव में आकर किसी को जवाब मत दीजिएगा या फिर किसी के दबाव में आकर किसी को वादा मत करिएगा, वरना बाद में आपको पछताना पड़ सकता है। किसी पर भी आंख बंद करके भरोसा ना करें, धोखा मिल सकता है। अगर किसी के ऊपर भी आंख बंद कर कर भरोसा करेंगे तो वहां पर निश्चित ही धोखा मिलेगा, लिख कर रखिएगा, वहां पर आपको बहुत बड़ा नुकसान भी हो सकता है। जरूरत से अधिक चिंता करना आपकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। जो हो रहा है उसे होने दिए, इसको भूल जाए। यदि आपसे कोई मदद मांगता है तो उसे मना ना करेगा, उसकी मदद करने का प्रयास करेगा। आपके बनते हुए कार्यों में कुछ बाधा उत्पन्न हो सकती है। तो चलिए अब बात करते हैं कौन से बातों का ध्यान आपको रखना है उसके बारे में।
आपके लिए बहुत ज़रूरी होगा कि आप अपने आत्मविश्वास को लगातार बनाए रखिएगा। कुछ पुराने मित्रों से मिलने के लिए आप बेचैन हो सकते हैं, लेकिन पहले आप अपने ज़रूरी कामों की ओर ध्यान दीजिएगा। ऑफिस और कार्यक्षेत्र में कुछ नए मित्र बन सकते हैं। मन में आई छोटी सी बात को दूसरे लोगों से साझा करना यह कोई अच्छी बात नहीं है। आपको अपनी कुछ बातों को गुप्त रखना सीखना होगा। मित्रों की आलोचना बिल्कुल भी ना करें। दूसरों की समस्याओं में अपने आप को पड़ने से बचाए रखिएगा। कोई नया सदस्य आपके परिवार से जुड़ सकता है। आप अपनी वाणी द्वारा अपने सोचे हुए कामों को पूरा कर सकते हैं। आप अपनी स्पष्ट बातों से किसी मामले को निपटा भी सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं कि आंखों से आंसू नहीं रुकेंगे तो किस वजह से नहीं रुकेंगे, किस वजह से आंसू आ सकते हैं, विस्तार से चलिए जानते हैं। आने वाले दिनों में आपके जीवन में बहुत कुछ ऐसी घटनाएं हो सकती हैं, ऐसी कुछ घटनाएं घट सकती है जिससे कि आप अंदर से टूट सकते हैं। किसी करीबी का देहांत का होना या फिर किसी रिश्तेदारों की तरफ से बुरी समाचार का सुनना, यह आपको जो कि रुला कर रख सकते हैं। दोस्तों, दुख सुख यह एक जिंदगी का पार्ट है, लेकिन जब भी दुख आता है कि हम अंदर से टूट जाते हैं। हमें लगता है कि यह सभी दुख क्या भगवान ने हमें ही दिया है, ऐसा लगता है, लेकिन इस बात को समझेगा, सुख दुख हर एक के जीवन में होता है। ठीक उसी तरह आने वाले कुछ दिनों में आपके जीवन में थोड़ी बहुत दुखदायक जो कि घटनाएं घट सकती हैं, जिससे कि आप अंदर से टूट सकते हैं, आपका दिल जो कि टूट सकता है। खुद को संभाले रखेगा, आने वाले दिनों में फिर सब कुछ अच्छा हो जाएगा। धन राशिफल को जानने से पहले अगर आपने हमारे चैनल trending rashifal को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर आपके जीवन में कोई प्रॉब्लम चल रही है या फिर कोई परेशानी आपको बार-बार सता रही है, उसका अगर हल ज्योतिष शास्त्र के अनुसार और कुंडली के आधार पर जानना चाहते हैं तो भी आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। इस वीडियो में या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नंबर दिया गया है उस नंबर पर कॉल करें अथवा व्हाट्सएप मैसेज करें, हमारी तरफ से रिप्लाई झट से मिल जाएगा और आपके सभी प्रॉब्लम परेशानियों का समाधान भी किया जाएगा। तो चलिए जानते हैं आपका धन राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। दोस्ती या फिर रिश्तों की अहमियत आप अच्छे से जानते हैं और यही कारण है कि आप जीवन के हर पल को खुलकर जीते हैं। अपनी भावनाओं को व्यक्त करें, लेकिन ध्यान रखें इनसे किसी को ठेस ना पहुंचे। व्यापार या फिर धन के मामलों में समस्या या फिर बाधा का सामना कर सकते हैं। आप अपने काम को एंजॉय कर सकते हैं। इस चरण में आपको लाभ होगा क्योंकि आपके आसपास के लोग और वातावरण बेहद सकारात्मक है।
आपका जीवन अब सुगम होगा। लोगों की सुने, इसे लोगों को अच्छा लगेगा और आपको भी ज्ञान प्रॉपर होगा। अपने लक्ष्य पर ध्यान दे और पूरे मन के साथ आगे बढ़ेगा। दोस्तों, करियर राशिफल की बात करें तो कोई खास काम या फिर आकर्षक योजना आपको सारा दिन घेर रहेगी। आपका सारा दिन इसके बारे में सोचने में ही निकल जाएगा। इसे पूरा करने में आप अपनी सारी मेहनत लगा देंगे। एक परिवर्तन आपके कार्यक्षेत्र में आने का संकेत दे रहा है। आप अपनी नौकरी बदल सकते हैं या फिर अपने कार्यालय में एक से दूसरे विभाग में आपका स्थानांतरण भी हो सकता है। यह ऐसी स्थिति होगी जिसको आप पसंद करेंगे और इन संभावनाओं का आप लंबे समय से इंतजार भी कर रहे थे। इसलिए आपको इन अवसरों का पूरा लाभ उठाने की जरूरत है ताकि आपका करियर उचित दिशा में चलता रहे। लव राशिफल की बात करें तो आपका लक पूरी तरह से आपके साथ है, इसलिए आज के दिन को पूरा एंजॉय करेगा। किसी खास की तलाश है तो कॉलेज के समूह में कोई आपका इंतजार कर रहा है। दोस्तों, रिश्ता अगर पुराना है तो इसकी खुशबू को बरकरार रखने के लिए कोशिश करते रहे। आपको दूसरों की सहायता मिलने की पूरी संभावना है। जब बात आकर्षण की आती है तो आपकी बाहरी सुंदरता से ज़्यादा आंतरिक सुंदरता आपको लुभा जाती है और यही कारण है कि आपके साथ को सब पसंद करते हैं। आखिर में बात करते हैं आपका स्वास्थ्य राशिफल कैसा रहेगा उसके बारे में। आप खुद को ज़्यादा ऊर्जावान महसूस करेंगे और यह सब अच्छी नींद की वजह से है। अपनी इस ऊर्जा का इस्तेमाल ताज़ी हवा लेने में और व्यायाम करने में लगाएं ताकि यह ऊर्जा बराबर बनी रहे। तो दोस्तों, कुछ इस तरह से आपका जो कि कुंभ राशिफल रहने वाला है। वीडियो में बताई गई जानकारी जो कि ज्योतिष, पंचांग, मान्यताओं और धर्म ग्रंथों से दी गई है। हमारा उद्देश्य महज सूचना पहुंचाना है। आप इसे सूचना हेतु लीजिएगा। इसके अतिरिक्त अगर आप मानते हैं, अपनाते हैं, इनका उपयोग भी करते हैं तो इससे पहले अपने नज़दीक के कुल पंडित से अवश्य संपर्क करेगा। आप चाहे तो trending rashifal से भी संपर्क कर सकते हैं। कुंडली और इसमें मामलों से बदलाव हो सकता है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। धन्यवाद।